बच्चो नमस्कार मैं हूँ नरायन पटिल आपके अपने चनल पर आज हम बात करेंगे जवार नवोदेपी देले प्रिवेस परिक्षा का चन्नों के लिए जिसका पेपर 11 फरवरी को होने वाला है उसी के संदर्म में आज हम 2018 का गणित का पेपर लाएं पचो इसी प्रकार से गणित का पेपर आता है तो आएए पटापड इसको हम पूरा हल करेंगे और आप मेरे साथ बने रहें और देखे किस प्रकार के प्रशन आते हैं और अगर आपने अभी इसी संख्या से गुना करना है तो करते के हैं इसको माइनस वन अपन फोर से गुना कर देंगे और इसकी वैलू वन आ जाएगे इसका मतलब इसका गुनात्मक प्रतिलोम हो गया माइनस एक बटे चार्व आपके बास समझ में आ गई होगी मतलब अगर किसी भी संख्या का ग ब्यूत कर मेनी उल्टा निकालना है उससे हम साइन में लिख देना है अगला है देखें आपका अगला प्रशन है एक है तो एक कौन सी चीज है इसमें से कई आपसन आपको दे रखें परिमे संख्या के गुणन के लिए तस्तमक बिल्कुर सही यही होगा क्यों होगा क्योंकि तस्तमक पूछ रहा है मल्टिपिकेट्यू आइडिंटिटी मतलब एक आप किसी भी संख्या से गुणा करें वो किसी की आइडिंटिटी को नहीं खोता देखें एही आएगा अगर हम जीरो को भी अगर एक से गुणा कर दे तो देखें जीरो आएगा माइनस थिरी को अगर जीरो थिरी का घंगर मतलब इसको तीन बार आपको बच्चो गुणा करना तो आप यहां पॉइंट लगा लेएंगे देखेण यह हो जाएगा जीरो थिरी इंट्रू जीरो थिरी इंट्रू जीरो थिरी और सब के आगए आप डिस्मल लगा लेंगे तो 3, demostのは सब कि जान है चार पांच और छे तो इसका मतलब आदेगा पॉइंट जीरो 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 टू सेवन तो जिसमें चार जीरो आगे लगे हो वह वाला आप यहां से देख ली जाते देखें यह आप सुन वी में बच्चो मिला है अगला प्रशना आपके सामने है यह दि अंडरूड पॉ जाय दे रहा हूं एक डेसिमन लगा तो यहां से आपको एक जोड़ा बना लेना एक जोड़ा इधर अब आप इसको क्या करिए देखें तीन से जा रहा है तो थीरी थीरी जा नाइन एक पॉइंट लगा लीजिएगा क्योंक हम पॉइंट की संख्या यूज करेंगे तीन त नाइन तो यह करोगे आजाएगा छे सो एक इसका मतलब इसका अगर हम अंडरूग निकालेंगे तो आजाएगा पॉइंट थीरी नाइन यानि आप संदेखें बच्चो सी वाला मिला है चलिए मैं बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और अगरा प्रश्न है निमनांकित में से से एक पूरगं नहीं है मतलब तीन वार उना करने से नहीं बनाया जा सकता तो यह देखे बच्चो यहाँ पर यह देखे पाँच का घन है पाचम पचीस पंची गक सो पचीस यह देखे 216 चे का है चिछरंग चती चटी चक का 216 होता है और यह देखे बच्चो साथी 70740345 लेकिन यह किसी विशन क्या का गंड नहीं है, तो इसका मतलब यहां से आपसन D वाला सही होगा, अब देखें यहां पर तीसरा वाला है, बहुत आसान है, और इसे आप बहुत आसानी से निकाल भी सकते हैं, देखें बच्चों, तीन का है, यहां पर एक जोड़ा, इधर से ब सीधे घन अगन निकालेंगे तो जाएगा 0.09 यह अपसल सी वाला सही होगा अब एक अगला बच्चो काफी सरल है 4096 का अगर हम अंडरूट निकालें तो आता 64 तो 4096 और इन दोनों का अंडरूट पूंच रहा है तो इसका अंडरूट देखे बच्चो आगे 64 पहले वाले का तो मैंने 64 लिखती जाएगा अब प्लस दूसरे वाले का एक डेसिमल यहां है एक यहां है मतलब एक संख्या पूडांक आएगी दूसरा डेसिमल आएगा तो 6.4 इसका भी आएगा लिकिन डेसिमल यहां लग जाएगा अब यह तुम्हारे पास हो गए 64 में 6.4 जोड़ दोगे तो 0 यह 4 आ जाएगा बच्चो और यह 6.4 यह 70.4 तो 70.4 आपसन यह वाला बिल्कुल सही है अगर मैं अगले प्रिश्ण की बात करूं तो 5.27,64,125,216,T मतला अगली क्या होगी अब आप यह देखे तीन का घन है बच्चो तीन तीन होदिया सत्ता इस चार का है तो अगला साथ का होगा ठीक है तो अगर हम साथ का करेंगे सास तीन चार सत्ते तीन सो तेतानिस यानि आपसन बिल्कुला हो जाएगा इसका मतलब अगला यह टी की जगे पर साथ की घात तीन होगा अगला परस्न मैं देख लेता हूं 39 यह भी बहुत अच्छा परस्न है पूछ रहा है एक सिक्का को 240 बार उचाला जाता है और 60 बार पटाता है तो चित आने की तो देखिए 240 में से 60 अगर आप घटा दोगे तो यह पता चल जाएगा कि चित इतनी बार आएगा तो चित आन यह भी का हो गया 180 और टोटल संभावना केतनी 240 बच्चों ठीक है जीरो जीरो कट जाएगा और आप इसको काट भी सकते हो छे से काट लो छे तीन बटे चार तो यहां से तीन बटे चार इसकी प्राइकता आदे बच्चों पी बराबर तीन बटे चार और उसका पूंश रह इसकी जो प्राइकता वो 75% है अगला है वर्ग 22, 31 के वर्ग माप में क्या होता है उच्च सीमा मैनस निमनसीमा तो यहां पर 31 आपकी उच्च सीमा है और यह क्या है हमारी निमनसीमा है तो 31 माइनस 22 बढ़ाबर आजाएगा यहां से 7 आंसर आपका सही होगा तेकि अगला प माल लेते हैं पुत्र जो है X है दो उसका पिता चार X हो जाएगा ठीक है तो अब आपको इतना हमने को माल लेना है अब कह रहा है दस साल के बाद दो दस साल के बाद इसका जो फादर होगा वो चार X plus 10 year का हो जाएगा लड़का भी X plus 10 हो जाएगा आज अगर आपने माला आए उम्र तो 10 साल बाद 10 दोनों में जोड देंगे अब तीसरा कहरा पुत्र की आई उसे तीन गुना हो जाएगा कौन उसका पिता ये तीन गुना ये वाला तो इसको हम क्या कर देंगे तीन से गुना दोनों हो गई बराबर अब आप इसको हल कर लीजिएगा 4x प्लस 10 बराबर 3x प्लस 10 नहीं 30 तो ये 4x माइनस 3x बराबर 30 माइनस 20 तो x बराबर बच्चो आजाएगा ये तुमारा देखिए x बराबर आपका आजाएगा 30 में 30 में से सौरी ये 10 घटाना है आपको तो आजाएगा बच्चो 20 x की बेलू 20 आगई अब आपसे पूछ रहा है पिता कि आयू चार वर्स क्या होगी चार वर्स बात, पाँच वर्स बात तो आज पिता है चार एक्स का तो चार इंटू बीस, बीस चक्को 80 साल का तो अभी है पांच साल बाद इसमें पांच और जोड दीजिए तो इसकी उम्र हो जाएगी 85 साल जो कि आपसन B में बच्चो आपको मिल लई है अगला प्रिशन है 2X upon 5 minus 6 equal to 5X upon 3 तब 3X तो minus 4 का मान के होगा यह तभी निकाल पाओगे जब हम X की value मुझे पता हो अब हम X की value कैसे निकालेंगे सबसे पहले इसको साल्व करेंगे यह नि इसको हम हल कर लेंगे तो आप देखिए यह 2X बटी 5 और इधर से यह 5X बटी 3 ले आएंगे और उस साइड यह 6 ले जाएंगे अब हमारी गिंती एक तरफ होगा और अच्छा एक तरफ होगा इसका अगर इलसियम बच्चों लोगे 15 आएगा तो 3 दूनी 6 और पचम 25X बड़ाबर 6 हो जाएगा तो यहां से आपका आजाएगा यह 19X बटे 15 बड़ाबर 6 अब आप इसकी तिरियक गुणा कर दोगे आपको करना क्या है उसमें जो आपको दिया 3X-4 में इसकी वैलू रख लेना है तो यह बच्चों मैं इधर की रख देता हूं 3X-4 तो 3X की वैलू है माइनस नबब बड़ाबर 12-4 ठीक है तो नवतिया 27 से आजाएगा बच्चों 270-29 चक्कू तो 4 into 19 और सबका हमने LCM ले लिया यह 29 ही आया इक्वल टू अब आपने उनको जोड़ लोगे 270-76- और यह 19 जब तो उनको जोड़ देोगे तो आजाएगा 346-19 तो 346-19 समभता जो आपसना आपको मिले वो आप यहां से लगा सकती हो तो यह आपसन A में साइद मिला तो यह A वाला सही होगा अगर मैं अगले प्रशन की बात करूँ एक अच्छा प्रशन है और इसे आप बहुत आसानी से लगा भी बच्चों सकती हो कहरा दो अंकों की संख्या में तो dो अंकों की संख्या क्या होती है? उसमें एक तो बच्चों इक होता, आप लोग जानते ही हो और एक होती ही बच्छों दहाई ठीक है? दहाई का अंक इकाई के अंक से दो गुना है तो यकाई अगर एकस है तो दहाई बेटा हो गई 2x, ठीक है तो इकाई का ऐंक X हो तो संख्या होगी, अब संख्या बनाना संख्या क्या होता है, दहाई को 10 से गुना कर देते हैं और एकाई को 1 से गुना कर देते हैं बन जाती ही संख्या तो बच्छों, यह हो जाएगा, 20x प्लस x बराबर जोड़ लोग एकई सक्स यानि सुन्ख्या बन के आएगी वो आजाएगी एकई सक्स यानि अपसंदी बिल्कुल सही होगा अगर मैं अगले प्रश्ण की बात करूँ छे के चार क्रमागत गुर्जों का योगफल इतना हो तो सबसे बड़ा गुर्ज क्या होगा अच्छा प्रश्ण है अब आपके सामने अगर आप इसे करना चाहें तो इसके दिखे चार गुर्जों मालने वो भी छे के तो अगर पहला गुर्जों माल लेते हैं इसका हो जाएगा एक्स ठीक है इतना समझ में जरूर आ गया होगा अगर पहला हम गुर्जों इसका एक्स मालने तो दूसरे में एक्स और जोड़ दू एक्स प्लस छे तो अगला का हो जाएगा एक्स प्लस बारा अगला का हो जाएगा एक्स प्लस अठारा और इनका जोड़ा रहा है चार सो बानवे ठीक है बच्चा अगर आपने सबको जोड़ों को देखी आजाएगा चार एकस एकस चार एकस प्लस छे बारा छे अठारा अठारा दूनी 36 बराबर 492 तो 4 एकस बराबर 492 माइनस 36 घटा लोगे तो आजाएगा 456 ठीक है तो एकस बराबर आजाएगा 456 बटे 4 इसको आप काट दोगे देखें कम चार चार एकम चार चार चक को 16 तो सबसे छोटी जो संग्या आगई वो 114 होगे अब सबसे बड़ी पूंच रहा है तो सबसे बड़ी हमारी थी एकस प्लस 18 तो इसका मतलब 114 जो है 114 में आप 18 और जोड़ दीजे थोड़ा चल नहीं रहा है 18 जोड़िएगा तो इसको जैसे जोड़ो गया जाएगा 132 इसका मतलब जो सबसे बड़ी संग्याच है कि वह 132 यह कुण अज ठीक चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर अगला प्रस्न है एक पंच बुझ के एक ही क्रम से लिए गए सभी 22 कूणों का योग क्या होगा तो आप देखें पहले बात यह समझें पंच बुझ में पूरे अंता कूणों के योगफ़न कितना होता तो इसके लिए फार्मूला होता है बच्चों देखें 2N-4 संकूण बराबर आप करोगे तो दस में से चार चला गया छे चे नमईया चाववन यानी 360 डिगरी पूरा होगया यानी पंच बुझ के सभी कूणों के योग होगया तीन सो साथ चे नमक चाववन सोरी 540 आना चाहिए था आप थोड़ा ध्यान नहीं दिया 5-4 इंटू 90 था विच आना ऐसे और ऐसे तो इनका जो योग होगा यह 500 आपका 40 हो गया तो अगर आप मैं 541 एक का है तो इसको हम चुकि इसमें भुझाएं कितनी 5 तो 5 से भाग कर दोगे तो एक कूण बनेगा 108 डिगरी का यानी सभी कूण 108 के हैं तो आप आप ऐसे समझ लीजिए जो भी है यह 108 108 का है यह वाला तो बाहर का कितना होगा यह पूरा 180 हुआ तो 180 180 180 180 माइनस 108 यह बराबर होता है बच्चो 72 यानी एक बहीस कूण बनेगा 72 इसमें बनेगा कितने 5 तो 72 पंजे बच्चा होता है 360 इसका मतलब जो बहीस कूण होता है जो पंच भुझो होता है उसके बहीस कूणों का योग फल कितना होगा वो होगा आपका 360 डिगिरी यहां से निकाल लीजिएगा अगला हमारे पास प्रशन है एक अदुतिये चतुर भुझ की रचना करने के लिए नियूंतब तो चुकि चतुर भुझ है तो कम से कम उसमें चार अवयोग पता होना जरूर यह तो आप सक एस सही हो जाएगा एक भुझ का प्रतेक आंतरी कौण 144 दुभुझ की बुझाए बताईए इसके लिए भी मैंने आपको जो अभी भी फार्मूला बताया था आप उसका प्रियोग यहां परियाद करते हैं तो आप इसको बहुत आसानी से कर सकते हैं कैसे आपके पास सभी कौणों के उप़ल ह होता है 2N-4 सम कौण यानी 90 अब इसमें कितनी भुझाए मान लेतने एन भुझाए इसके हिसाब से मैंने भाग कर दिया तो एक कौण आ गया 144 यानी अंता कौणों के योगफल बटे भुझाओ के संक्या तो निकलाएगा कि एक कौण कितना होगा तो एक कौण 144 दिया उसके आप बराबर कर दिजेगा अब आप इसको हल कर लीजे नव दूनी अठारा तो यह हो जाएगा 180-360 बराबर 144N क्योंक तिर्शी मैंने गुणा कर दिया है ठीक है तो हमारे पास यह हो जाएगा 180N-144 बराबर 360 तो यह जाएगा 36N बराबर 360 इसलिए इन बराबर 360 बटे 36 इकम 36 दहाम इसका मतलब इनकी बरू 10 आगे तो इसमें भुजाओं के संक्या बच्चों कितनी होगी 10 होगी ठीक है तो यहां से आप्शन एवाला सही होगा अगला प्रशन है एक सस्ट बुझ के 6 कौण करमसा इतने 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 तो वो कौण क्या होगा तो अभी आपने देखा था संसस्ट बुझ के जो कौण होते हैं वो कितने होते हैं नहीं मालू तो इसका भी मैं आपको आज एक तरीका बताए दे रहा हूं कर कभी भूल भी जाओ तो देखे 6 कौणा बना लीजिएगा ऐसे ठीक है ऐसे हो गया ऐसे और ऐसे अब देखो ए तरीपुझ एक दो तीन चार और एक चतुरबुझ का एक त्रीपुझ का होता एक सव साथ चार है ठीक एक दो तीन चार अठार चोग भातर साथ सो बीस मतलब सभी कौणों को यह उगफल हो गया साथ सो बीस उसमें अगर आप देखोगे पहला अगर कौण आप देखो तो यह देखे चार एकस माल लिए पहला चार एकस दूसरा पॉच एकस दूसरा चैकस फिर साथ एकस फिर आठ एकस प्लस शिक एकस इनको आप जोड़न तो यह जाएगा बच्चों 36 एकस बराबर सासो बीस तो एकस बराबर चार इस से भाग कर दोगए 720, 32, 36, 36, 36, 32, 72, X की वैलू आ गई 20, कितनी आ गई 20, तो पहला कूरा आपका हो गया 20 चपको, 80, 25, 126, 120, 20, 70, 140, 20, 68, 180, ने, 821, 16, 16, 16, 12, 120, तो ऐसा कहीं परा को दिख रहा होगे, जिसमें 80, 100, 120, 140, 160, तो अपसर B वाला मिल लहा है, अगला प्रस्ण सम्भवू जिसका प्रत्यकोंड 140 हो जाओं के संक, यह भी पहले कर आ चुका हूँ, इसे आप जरूर करिएगा, यह आपके लिए, होमवर्क है, ठीक है, अगला प्रस्ण अगर आप देखें, 11X प्लस 8Y, इंटू 11X माइनस 8Y, तो यह आपने फार्मूला पच्चों पढ़ा होगा, A प्लस B और A माइनस B, तो यह हो जाता है, A स्कुर माइनस B स्कुर, तो यह देखें, पिल्कुल वही फार्मूला यहां लगा देंगे, तो हो जाएगा, 11X का होल स्कुर माइनस 8Y का होल स्कुर, तो 11 गिरह में 100, 11X स्कुर माइनस 8884, Y स्कुर, ऐसा कहीं आपको मिल लाओगा, यह देखें, आप्चन D में, तो आप यहां से D वाला आप्चन कर लीजिएगा, चलिए, अगले प्रिशन के और मैं बढ़ता हूँ, अगला प्रिशन आपके लिए बहुत आसान प्रिशन है, जिसे आप कर सकते हैं, क्योवले आपको गुना करनी है, AX को इससे करना है, अब इसको इससे करेंगे, माइनस AQXY, थोड़ा से लिखने बढ़ दोड़ा, पीस इससे B वाले इससे करोगे आप इससे, तो यह हो जाएगा, प्लस B, PXY, अब इसको इससे करोगे, माइनस BQY, इसको यह देखें, आप्षन A में आपका मिला है, तो ठीक, यहाँ से आप्षन, यह हो जाएगा, किवला आपको गुना करनी है, अगला देखें, हमारे पास गुननखंड करने है, 16X स्क्वाइर माइनस 40, प्लस 25 के गुननखंड करिए, तो गुननखंड करने के लिए, आपको मैं आपको बता दूँ, अज बहुत सरल तरीका, AX प्लस BX प्लस C के जब भी गुननखंड करते हैं, A और C के गुना कर लिजिए, A और C, अगर यह पॉज्टिव आता है, तो इसके ऐसे दो गुननखंड करिए, जिनको जोडने से या घटाने से, चार, चक्कू, सोला, पचम, पचीस कर लो, चार, पंजे, बीस, इंटू, बीस, और बीस, प्लस B, मिलके होता है, बच्चो, चालिस, अब देखें कैसे करेंगे आप, यहां लिखोगा आप, सोला, X स्कुर, माइनस के, इसको लिख दीजे, बीस, एक्स, माइनस, बीस, एक्स, और फ्लस, 25, अब आप यहां से, देखे, 4X, कामन हो जाएगा, तो यह बचेएगा, 4X, माइनस, 5, माइनस, यहां से, देख बच्चो, 5, 5 कामन है, कि बहुन, पंच, कुबीज, 25, то यह, देखे, 4X, माइनस 5 4x माइनस 5 यह 2 गुणंखंड इसके बनेंगे यहीं समान वाले बनेंगे 4x माइनस 5 और 4x माइनस 5 अब सन D अब अगला आपको यहां से गुणा करना है अब यह मैं आपको नहीं बतांगा 3.09 और 2.91 से गुणा करना इतना तो आप करी सकते हो, ना मानो, तो मैं आपको करके भी एक सेकंड में दिखा रहा है, तो नौनमा, एक्यासी आए जाएगा बच्छो, ठीक, अब इसको तो को आएड करोगे, तो मैं आपको सरल बता रहा हूँ, देखे, नव आएगा, एक आएगा, एक आएगा, तो जिस की जरू करके देखेगा, वही आजनसर आपको आजाएगा, ठीक है, जो कटिन प्रिशन वह मैं आपको जरू बता हूँगा, अब देखे, 15, 159, A², B, C को इतने से विभाजित करना है नहीं, भाग करना है, तो बहुत आसान हो जाएगा, 159, A², B, C, बटे, 3, 18, A, B, अब देखे, इसको आप, 1 जा, यह 2 जा हो गया, तो यह हो गया, 1 by 2, आगे देखो, 1 A, A के कट गया, तो A, A बच गया, B, और B कट गया, पूरा, तो यहां C बच गया, तो यह हो जो गया, A, C, इसका मतलब, A, C by 2, तो A, C by 2 हमारा कहां पहे है, आपसल, C, चलिए, बढ़ते हैं अगले प्रस्न पर, अगला प्रस्न है, यदि, माइनस 28 बटे 29 की पावर माइनस 3 बराबर Y, तो Y का मान होगा, तो अब देखे, यहां पर यह 3 बार है, तो हम अगर एक बार करते हैं, तो यह हो जाएगा, माइनस, माइनस 31 बटे 28 माइनस, तो यह माइनस एक बार 2 हो गया, फिर एक बार इसको उपर ले जाएंगे, इसको नीचे लेंगे, तो दो, एक बचे का पुना, इन्हीं इसको तीन बार हमें करना पड़ेगा, तब जाके यह, तो इसका मतलब यह हुआ कि इसको यह पलट जाएगा, माइनस 31 बटे 28 हो जाएगा, क्यों घातांक आप थोड़ क्या हुआ.